राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है। जितने रातों से है जीती जंग, सुबह सूरज बनकर वही चमकता है। नमस्कार साथियों, मैं पुष्पेंद्र आकोदिया स्वागत करता हूं आपका एएसएल परिवार के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। और आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आपकी class 10th का मैथमेटिक्स का कोर्स। ठीक है, तो इसमें मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं कि इस कोर्स में हम आपका एनसीईआरटी का पूरा पूरा पोर्शन कवर करेंगे। उसके अलावा रेगुलर बेसिस पे आपके टेस्ट होंगे और हम कोशिश करेंगे कि नवंबर के महीने तक आपका एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए, ताकि हम आपको पर्याप्त रिवीजन करा पाएँ, हम भी आपको रिवीजन करा पाएँ, आप खुद का भी अपना रिवीजन कर पाएँ। साथ ही आपकी तैयारी किस तरह से चल रही है इसके लिए हम समय-समय पर आपके टेस्ट लेते रहेंगे, जिससे आपको पता रहे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपका फर्स्ट चैप्टर जो है वास्तविक संख्याएं। देखिए, वास्तविक संख्याएं पढ़ने से पहले जो class 9th में आपने पढ़ा था नंबर सिस्टम का, उसको थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं, क्योंकि आप देखोगे हर क्लास का जो फर्स्ट चैप्टर है वो नंबर सिस्टम है। चाहे आप 9th में जाओगे तो नंबर सिस्टम है, 10th का नंबर सिस्टम है, 8th का आपका नंबर सिस्टम था, 6th का भी नंबर सिस्टम था और शायद 7th का भी नंबर सिस्टम होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि नंबर सिस्टम आपका सारी की सारी मैथमेटिक्स की नींव है। जब आपका आधार ही स्ट्रांग होगा तो बाकी चैप्टर्स की जो बिल्डिंग इसके ऊपर बनेगी वो बहुत ही शानदार बनेगी। तो हम थोड़ा सा 9th का रिवाइज करते हैं। ये आपका 10th क्लास का नहीं है। 9th में हमने ये पढ़ा था कि परिमेय और अपरिमेय संख्याएं दोनों मिलाकर वास्तविक संख्याएं बनाती हैं। ठीक है, तो क्या पढ़ा था हमने? जो वास्तविक संख्याएं हैं वो परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनी होती हैं। ये आपकी वास्तविक संख्याएं और ये दोनों आपकी परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से मिलकर बनी होती हैं। ये हो गई परिमेय संख्याएं और ये आपका अपरिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं तथा अपरिमेय संख्याएं, इन दोनों के कॉम्बिनेशन को ही हम वास्तविक संख्याएं बोलते हैं। इन दोनों का जो संग्रह होता है उसको हम वास्तविक संख्याएं बोलते हैं। ये हमने class 9th में चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा था। ठीक है, अब परिमेय संख्याओं की अगर मैं बात करूं, बाकी जो आपकी जो सारी संख्याएं ना, जैसे आपका प्राकृत संख्या है, पूर्ण संख्याएँ हैं और पूर्णांक हैं। ये सभी भी आपका इन परिमेय का ही भाग होते हैं। तो ये सब संख्याएँ प्लस आपकी भिन्न वाली संख्याएँ मिलके परिमेय संख्याएँ मिलाती हैं, बनाती हैं। इन परिमेय जब में संख्याओं में जब हम अपरिमेय संख्याएँ जोड़ते हैं तो हमारी वास्तविक संख्याएँ बन जाती हैं। इसको हम दर्शाते हैं क्यू से और इसको दर्शाते हैं क्यू सी या टी से। ठीक है? अगर इसकी डेफिनेशन की मैं बात करूँ तो वो सारी संख्याएँ परिमेय संख्याएँ होती हैं जिनको हम P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पे P तथा Q दोनों आपकी पूर्णांक हैं तथा Q आपका ज़ीरो के बराबर नहीं है। तो ऐसी सारी संख्याएँ जिन्हें हम P बटा Q के रूप में लिख सकते हैं, P और Q दोनों आपके पूर्णांक हैं और Q का मान ज़ीरो के बराबर नहीं है, उसे हम परिमेय संख्याएँ बोलते हैं। एक तो ये तो आपकी ये डेफिनेशन है। एक प्रॉपर्टी हमने इसकी ये पढ़ी थी class 9th में कि जब मैं परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है? दो तरह के दशमलव प्रसार इसके मुझे मिलते हैं। जब मैं परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार जब मैं करता हूँ तो दो सिचुएशन हमारे सामने आती थी। एक तो इसका प्रसार होता था शांत प्रसार, जिसको अपन बोलते हैं टर्मिनेटिंग। इसमें क्या होता था कि जैसे आपका 0.875 मैंने ले लिया, इसके अंदर जब हम उसका प्रसार करते थे तो प्रसार एक पॉइंट पे जाके रुक जाता था, आपका शेषफल ज़ीरो आ जाता था। दूसरी आपकी संख्याएँ अगर मैं प्रसार करूँ इसका, तो एक होता था आपका अशांत आवृत्ति, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग या रिकरिंग, इसको हम लिख सकते हैं नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। इनके अंदर क्या होता था कि उसका प्रसार कहीं पे जाके ख़त्म तो नहीं होता था, पर एक पॉइंट के बाद वो अपने आप को रिपीट करने लग जाता था। जैसे आपने पढ़ा था ये 0.333, ये एक बटा तीन का जब हम प्रसार करते थे और जिसको हम लिख सकते हैं आपका 0.3 बार करके, मतलब ये तीन बार बार आपका रिपीट होगा। तो दो चीज़ें हमने पढ़ी थी कि परिमेय संख्याएँ और अपरिमेय संख्याएँ दोनों मिलके हमारी वास्तविक संख्याएँ बनाती हैं। और अगर मैं परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार करता हूं तो दो सिचुएशन हमारे पास आती हैं। पहली सिचुएशन में उसका प्रसार एक पॉइंट पे जाके रुक जाएगा, जिसको हम शांत प्रसार बोलते हैं, टर्मिनेटिंग। दूसरे में एक पॉइंट पर रुकेगा नहीं, पर अपने आप को बार बार रिपीट करने लग जाएगा, उसको हम बोलते हैं अशांत आवृत्ति। ऐसे ही अपरिमेय संख्याएँ कौन सी संख्याएँ होती थी? यहाँ जिनको आप p बटा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हो। ऐसी संख्याएँ, मतलब ये देखा था हमने कि दुनिया में ऐसी संख्याएँ भी पाई जाती थी, ज़रूरी नहीं है कि हर संख्या को हम p बटा क्यू के रूप में लिख पाएँ। दुनिया में ऐसी संख्याएँ भी हैं जिनको p बटा क्यू रूप बनाना पॉसिबल नहीं है, उनको हमने बोला था अपरिमेय संख्याएँ। और इसका जब मैं दशमलव प्रसार करता था तो वो मेरे पास आता था अशांत अनावृत्ति, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। तो जैसे ही मैं दशमलव प्रसार करूंगा तीन ही सिचुएशन बनेंगी, या तो वो कहीं जाके रुक जाएगा तो मेरा ये परिमेय हो गया, या वो कहीं जाके रुकेगा नहीं पर अपने आप को रिपीट करने लगेगा तो मेरा परिमेय हो गया, कहीं रुका भी नहीं और रिपीट भी नहीं किया तो मेरा अपरिमेय संख्या हो गया। इन दोनों को मिला के हमने वास्तविक संख्या का निर्माण किया था। अब देखते हैं हम आपका class 10th में जो, जो फर्स्ट टॉपिक आपका है वो है यूक्लिड डिवीजन लेमा, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। अब इसमें एक नया शब्द आपके पास आया है प्रमेय का, जिसको हम इंग्लिश में लेमा बोलते हैं। इसका मतलब क्या होता है? प्रमेय का वो कथन है जो अपने आप में स्वयं सिद्ध है, उसको सिद्ध करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो इतना ऑब्वियस कथन है कि अपने आप में सही है। उस कथन की सहायता से हम बाकी चीज़ों को सिद्ध करने की कोशिश करते हैं। तो जो स्वयं सिद्ध है वो प्रमेय का है, करेक्ट है। अब जो यूक्लिड ने हमको जो डिवीजन लेमा जो दिया था, विभाजन की प्रमेय का, वो किस तरह से काम करती है उसको देखने के लिए हम छोटा सा एक एक एग्जाम्पल लेते हैं आपका। सपोज करो कि आप, हम एक नंबर लेते हैं आपका 21 और 21 में हम भाग देते हैं 3 का, तो ये सात बार जाएगा, सात या इक्कीस और शेषफल जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, इक्कीस बराबर तीन गुना सात प्लस जीरो। क्या ऐसा लिख पाना पॉसिबल है इसको? हम लिखते हैं हमेशा से कि जो आपका भाज्य है वो भाजक प्लस भागफल का गुणनफल होगा और उसमें हमको शेषफल को जोड़ देना है, नंबर आ जाएगा। चलो एक नंबर और ले लेते हैं, इसका अगला ही लेते हैं हम 22, और 22 में जब तीन का मैं भाग दूंगा तो आपका जाएगा सात या इक्कीस और आपका जो शेषफल बचेगा वो एक बचेगा। तो 22 को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, तीन गुणा सात प्लस एक। अब क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि जब मैं इसके आगे की नंबर लूँगा तो कैसे होगा? देखो मैंने लिया तेईस, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ तीन गुना सात प्लस दो? आप बोलोगे सर लिख सकते हो, एक ही बात है, सात या इक्कीस प्लस दो आपका तेईस आ जाना है।
अब अगर मानो कि मैं अगला नंबर आपका चौबीस लेता हूँ, चौबीस बराबर तीन गुना आठ प्लस ज़ीरो, क्या हुआ ध्यान से देखिए, आपका भागफल एक से बढ़ गया और शेषफल ज़ीरो हो गया। मतलब जब मैंने तीन का भाग दिया तो मेरा शेषफल या तो ज़ीरो आ रहा है या एक आ रहा है या दो आ रहा है, दो से ऊपर मेरा शेषफल नहीं आ रहा, उसके बाद वापस वो ज़ीरो हो जा रहा है। अब और देख लीजिए, जब आप पच्चीस लेंगे यहाँ पे तो आपका शेषफल आएगा एक, जब आप छब्बीस लेंगे तो आपका शेषफल आएगा दो, और जब सत्ताईस लेंगे तो आपका शेषफल आएगा ज़ीरो। समझे? तो इससे क्या हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जब हम एक संख्या में दूसरी संख्या का भाग देते हैं तो आपका जो शेषफल है वो किसी भी कंडीशन में भाजक से बड़ा नहीं हो सकता, उसे भाजक से छोटा ही होना पड़ेगा। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि आपका जो शेषफल है, शेषफल जो है आपका वो हर स्थिति में या तो ज़ीरो से बड़ा होगा या बराबर होगा और हमेशा भाजक से छोटा होगा। ध्यान से देखिएगा, क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ? बिल्कुल बोल सकते हो। हर यहाँ पे मेरा भाजक है तीन, शेषफल आ रहा है ज़ीरो एक दो, ज़ीरो के तो बराबर है पर तीन के कभी बराबर नहीं है। तो एक ऑब्जर्वेशन तो हमारा ये है जो इसके अंदर हमको काम आएगा। और दूसरा देखिए, अगर मैं दो संख्याएँ लेता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे इक्कीस और तीन लिया है और एक संख्या का दूसरी संख्या में मैं भाग देता हूँ, तो मुझे जो मेरा भागफल और शेषफल है वो एक अद्वितीय संख्या प्राप्त होगा। वो कभी ऐसा नहीं हो सकता कि दो संख्या के लिए भागफल और शेषफल एक जैसा हो जाए। यहाँ देखो सात और ज़ीरो आया, फिर सात और एक आया, फिर सात और दो आया, फिर आठ और ज़ीरो आया, किसी भी संख्या के लिए दोनों एक जैसे नहीं आ रहे हैं। तो दो ऑब्जर्वेशन है मेरे। ऑब्जर्वेशन नंबर वन कि मेरा शेषफल हमेशा भाजक से छोटा होगा, सॉरी, और ऑब्जर्वेशन नंबर दो कि दो अगर मैं आपका भाज्य और भाजक लेता हूं तो मुझे दो संख्याएं ऐसी प्राप्त होंगी, वो क्या होंगी? एक तो होगा मेरा भागफल और एक होगा मेरा शेषफल, और ये दोनों अपने आप में अद्वितीय हैं। ये दोनों क्या होंगे? अद्वितीय होंगे। ये कभी भी दो संख्याओं के लिए एक जैसे नहीं आ सकते। ये दो ऑब्जर्वेशन मेरी हैं। और अगर आप यूक्लिड डिवीजन लेमा को अगर ध्यान से पढ़ोगे तो यही स्टेटमेंट उन्होंने एक बहुत ही प्रॉपर ढंग से लिखा हुआ है। देखिए हम इसको पढ़ते हैं।
कि आपके दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी के लिए, दो संख्याएँ मैंने ली हैं ए और बी, वही आपका भाज्य हो गया और भाजक हो गया। दो धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए के दिए रहने पर ऐसी अद्वितीय पूर्ण संख्याएँ क्यू तथा आर प्राप्त होंगी, जिनके लिए ए बराबर बी क्यू और ये हो गया। जो अब एक्टिविटी हम करते आ रहे थे ना, वही है। जैसे हमने 22 को क्या लिखा था? 22 को मैंने लिखा था तीन गुणा सात प्लस एक, यही लिखा था। अब यहाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, दो धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए, ये मेरा ए हो गया, ये मेरा बी हो गया। दो संख्याएँ, दो अद्वितीय संख्याएँ क्यू तथा आर इस प्रकार प्राप्त होंगी कि जो आर है वो या तो ज़ीरो से बड़ा या बराबर होगा, पर बी से हमेशा छोटा होगा। दो संख्याएँ 22 और 3 के लिए 7 और 1 इस तरह से प्राप्त होंगी कि एक का मान हमेशा 3 से छोटा होगा और ये दोनों अद्वितीय होंगी। यही मेरा यूक्लिड का डिवीजन लेमा है। दो धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए दो आपका संख्याएँ क्यू तथा आर अद्वितीय रूप से इस प्रकार प्राप्त होंगी कि आर का मान हमेशा आपका भाजक से छोटा होगा। जो हम बचपन से लिखते हुए आ रहे हैं ना ये चीज, भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। करेक्ट है, यही हम लिखते आ रहे हैं, वही चीज है। इसको यूक्लिड ने सिर्फ एक अच्छे से डिफाइन करके दिया। अब आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हो कि सर आप तो बोल रहे हो कि बहुत बड़ी चीज है, बहुत काम की चीज है, क्या है कि काम की चीज है जो हम बचपन से करते आ रहे थे। छठी सातवीं की, की क्लास में हम जैसे भाग देते थे वही भाग है, उसने एक लैंग्वेज में बना के उसको दे दिया है। बात आपकी सही है, इसीलिए प्रमेय का है, एकदम ऑब्वियस कथन है, सिद्ध करने की जरूरत हमें नहीं है, ऐसे ही होता है। पर इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट काम है वो ये है कि इस जब लेमा को हम मैथमेटिक्स की दूसरी सिचुएशंस में इम्प्लीमेंट करते हैं तो हम बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट को प्रूव कर सकते हैं। देखिए किस तरह से। चलिए पहले एक क्वेश्चन लेते हैं, फिर इस पहेली पे आएँगे। चलिए एक क्वेश्चन है आपका, दिखा दर्शाइए कि एक धनात्मक विषम पूर्णांक क्या चाहिए, एक विषम पूर्णांक है वो फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का होता है, जहां क्यू एक पूर्णांक है। ये क्वेश्चन ये बोल रहा है कि दुनिया की कोई भी विषम संख्या अगर आप लोगे तो उसे फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस तीन के रूप में ही होना पड़ेगा, दूसरे रूप में वो नहीं हो सकती। ये स्टेटमेंट है आपका। दुनिया की सारी के सारी पूर्णांक संख्याएं।
दुनिया की सारी की सारी विषम पूर्णांक संख्याएँ या तो फोर क्यू प्लस वन होंगी या फिर फोर क्यू प्लस थ्री होंगी, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। इतना बड़ा स्टेटमेंट हम बड़े आसानी से प्रूव कर पाएँगे किसकी सहायता से? यूक्लिड डिवीज़न लेमा की सहायता से। देखिए, इसका अगर मैं सॉल्यूशन करने जाता हूँ तो अपन मानते हैं कि माना एक क्वेश्चन में मैं लैंग्वेज आपको लिख देता हूँ, बाकी को विदाउट लैंग्वेज करूँगा, पर जब आप अपने खुद के नोट्स बनाए ना तो उसमें इसी इसी तरह से लैंग्वेज बना के लिखना, क्योंकि आपको जब बोर्ड में आप करने जाओगे तब अगर ऐसे नहीं लिखोगे तो आपके मार्क्स कट जाएँगे। माना एक विषम पूर्णांक ए है, ठीक है, विषम पूर्णांक ए मान लिया। अब ए तथा चार के लिए यूक्लिड विभाजन प्रमेय का का प्रयोग करने पर, अब आप एक चीज पूछ सकते हो कि सर ए तो आपने मान लिया पर चार क्यों लिया? चार बेटा हमने इसलिए लिया है कि हमें जो सिद्ध करना है वो फोर की शक्ल में आ रहा है। अगर वो फोर की शक्ल में आ रहा है, हम भी फोर की शक्ल में लेंगे तो हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। ठीक है, हमने एक विषम पूर्णांक एक मान लिया है और एक दूसरी संख्या चार मान ली है और उन दोनों पे हमको अब यूक्लिड डिवीजन लेमा लगानी है। तो कैसे लगेगी वो? एक संख्या ए हो गई, माना मैंने दूसरी संख्या चार मानी है, तो दो अद्वितीय संख्या क्यू तथा आर इस प्रकार प्राप्त होंगी। किस प्रकार प्राप्त होंगी? फोर क्यू प्लस आर, जहाँ आर का जो मान है, जहाँ आर का जो मान है वो चार से हमेशा छोटा होगा। ठीक है, ये लगा दिया हमने, ये आपका यूक्लिड डिवीजन लेमा ही है, इसमें आपने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया है। अब देखिए, यहाँ आर के संभव मान, मतलब ये बोलता है कि भैया आर आपका है तो जीरो हो सकता है और चार से कम हो सकता है, पर कौन कौन से नंबर आर लेगा? तो संभव मान क्या हो सकते हैं? एक तो जीरो हो सकता है, एक एक हो सकता है, एक दो हो सकता है, एक तीन हो सकता है। यहाँ तक कोई तकलीफ, ये लेने में कोई तकलीफ नहीं है, आपका ये कंडीशन फुलफिल हो रही है। पर अगर मैंने चार लिख दिया तो मेरा डिवीजन लेमा काम नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि रिमाइंडर मेरा कभी भी उसके बराबर नहीं हो सकता। तो अगर मैं इस तरह से यूक्लिड डिवीजन लेमा लगाऊंगा तो इन आर के पास यही चार ऑप्शन है, जीरो एक दो तीन चार। अब चारों ऑप्शन लगा के हम देख लेते हैं। आर के इन मान के लिए ए के संभव मान, ठीक है। तो ए क्या ले सकता है, या तो आपका फोर क्यू प्लस ज़ीरो ले सकता है, या ए आपका फोर क्यू प्लस वन ले सकता है, या आपका ए जो है वो फोर क्यू प्लस टू ले सकता है, या ए जो है आपका फोर क्यू प्लस थ्री ले सकता है। यही मान उसके पॉसिबल हैं, करेक्ट है, यही मान उसके पॉसिबल हैं। या तो वो जीरो ले सकता है, या एक ले सकता है, या दो ले सकता है, या तीन ले सकता है। अब हमें क्या देखना है, हमने क्या माना था कि ए एक विषम पूर्णांक है, तो ए का मान हमेशा विषम होना चाहिए। क्या इस कंडीशन में बोल सकता हूँ ए का मान विषम है? ए बराबर फोर क्यू में मैं क्या बोल सकता हूँ कि ए विषम है? नहीं बोल सकता। क्यों? क्योंकि इसमें दो का भाग जा रहा है। तो ये क्या है आपकी एक, ये आपकी एक सम संख्या है, एक सम संख्या है। दूसरा देखिए फोर क्यू प्लस वन विषम है क्योंकि फोर क्यू में भाग चला जाएगा, वन में नहीं जाएगा। दूसरा देखिए फोर क्यू प्लस टू, यह भी एक सम संख्या है, क्यों? क्योंकि दो का भाग जा रहा है। अगला देखिए ए का मान फोर क्यू प्लस थ्री है, ये विषम है, तो एक तो ये विषम होगा, एक ये विषम होगा। और मेरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि दुनिया का कोई भी विषम पूर्णांक फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस तीन की शक्ल का ही हो सकता है। अतः हम ये बोल सकते हैं, अगर मैं यहाँ लिखूं, अतः एक धनात्मक विषम पूर्णांक हमेशा फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री के रूप का ही होगा। ये काम है मैथमेटिक्स के यूक्लिड डिवीजन लेमा के। क्या किया हमने, दो नंबर माने, एक ए माना एक बी माना। बी को हमने यहाँ चार मान लिया, क्यों हमें फोर की शक्ल का आंसर लेके आना है। अगर मैंने बी को चार माना है तो आर के जो संभव मान है या तो जीरो हो सकता है, या वन हो सकता है, या टू हो सकता है, या थ्री हो सकता है। इन चारों मान के लिए मैंने ए का मान निकाल लिया और देख लिया कौन सा सम है कौन सा विषम है। सम वाला तो हो नहीं सकता, विषम वाला ही संभव मान है, करेक्ट है।
अब देखिए, ये आपके एक बहुत इंटरेस्टिंग पहेली है जो आपकी बुक में दी हुई है। एक बार हम इसको देखते हैं कि ये क्या है। ये पहेली ये बोलती है कि एक अंडे बेचने वाला था। वो अंडे बेचने वाला एक गांव में अपने अंडे बेच रहा था। रास्ते में एक आदमी बैठा हुआ था जो एकदम वेला था, एकदम फ्री इंसान था वो। उस फ्री इंसान ने अंडे वाले से बात करना स्टार्ट किया। बातों बातों में उनका झगड़ा हो गया। उस झगड़े के फलस्वरूप उस खाली बैठे वेले आदमी ने अंडे वाले की अंडे की टोकरी में धक्का मार दिया। अंडे रोड पे गिर गए और अंडे फूट गए। फिर क्या हुआ कि जो दुकानदार था अंडे बेचने वाला, वो गांव की पंचायत में गया और पंचायत में जाके बोला कि सर, इस अंडे वाले ने मेरे अंडे तोड़ दिए हैं, मुझे इन अंडों का पैसा दिलाओ। तो पंचायत ने पूछा कि भैया ये तो बता कि तेरे अंडे कितने थे, कितने का नुकसान हुआ है। अब वो था डेढ़ छाना आदमी, डेढ़ छाना मतलब समझदार के भी ऊपर वाला। उसने बड़ा इंटरेस्टिंग जवाब दिया। वो बोलता है कि पंचों, अगर आप दो दो करके गिनोगे तो एक अंडा बचेगा, अगर आप तीन तीन करके गिनोगे तो दो अंडे बचेंगे, अगर आप चार चार करके गिनोगे तो तीन अंडे बचेंगे, अगर आप पाँच पाँच करके गिनोगे तो चार अंडे बचेंगे, अगर आप छः छः करके गिनोगे तो आपके पांच अंडे बचेंगे, और अगर आपने सात सात करके गिना तो कुछ भी शेष नहीं बचेगा। ऐसे तो हैं मेरे अंडे, पर जो मेरी टोकरी है जिसमें मैंने अंडे रखे हैं उसमें 150 से ज़्यादा अंडे आ ही नहीं सकते। अब आप हिसाब लगा लो और मुझे इस आदमी से पैसा दिला दो। ये पहेली है आपकी, बड़ी इंटरेस्टिंग पहेली है। पर अब अगर देखो, ध्यान से देखो क्या बोल रहा है, दो दो के टुकड़े बनाने हैं तो एक बच जाएगा, तीन तीन के टुकड़े बनाए तो दो बच जाएगा, चार चार के बनाए तो तीन बच जाएगा, पाँच पाँच पे चार बच जाएगा। क्या कुछ दिख रहा है यूक्लिड डिवीजन लेमा जैसा? मैं विभाजन प्रमेय के यहाँ लगा सकता हूँ। मान लो कि अंडे जो हैं वो एक्स हैं, आपके जो टोटल अंडे हैं वो एक्स हैं। जब मैंने दो दो के टुकड़े बनाए तो मान लो ए टुकड़े आपके बन गए, ठीक है। जब मैंने दो दो के टुकड़े बनाए तो ए टुकड़े आपके बन गए और एक बच गया। जब मान लो मैंने दो दो के टुकड़े बनाए, मान लो बी टुकड़े बने, हाँ दो दो के नहीं तीन तीन के, अरे ये मेरा एक्स अंडे थे, जब मैं दो दो के टुकड़े बनाता हूँ तो एक बच रहा है, अगर मैं तीन तीन के टुकड़े बनाता हूँ तो दो बच रहा है, अगर मैं चार चार के टुकड़े बना रहा हूँ तो आपका तीन बच रहा है, अगर मैं पाँच पाँच के टुकड़े बना रहा हूँ तो आपका चार बच रहा है, और अगर मैं छः छः के टुकड़े बना रहा हूँ, आज ये गलत करके ही मानेगा।
अगर मैं चार चार के टुकड़े आपके बना रहा हूँ तो आपका तीन बच रहा है। पाँच पाँच के टुकड़े बना रहा हूँ तो चार बच रहा है। और छः छः के टुकड़े अगर बना रहा हूँ तो पाँच बच रहा है। पर अगर मैं सात सात के टुकड़े बनाता हूँ तो एक भी मेरा अंडा नहीं बच रहा। देखा कुछ यूक्लिड डिवीज़न लेमा जैसा, हमने उससे लगा के इसको कन्वर्ट कर लिया। दो संख्याएँ ले ली, एक तो उसके अंडे हो गए, दूसरा जितने टुकड़ों में उसको तोड़ना है, दो दो में गिनना है, तीन तीन में गिनना है। अगर मैं इस पर डिवीज़न लेमा लगाता हूँ तो एक भागफल भी निकलेगा, एक शेषफल भी निकलेगा, दोनों को मैंने लिख दिया। अगली कंडीशन क्या है कि ये जो x है मेरा, ये x कभी भी 150 से ज़्यादा नहीं हो सकता। अब देखो, मेरे पास चर कितने हैं? A B C D E पाँच तो ये हो गए छः एफ़ और सातवां एक्स समीकरण है मेरे पास छः। तो क्या होगा? तो अपन हिट एंड ट्रायल से एक बार सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये हमारे पास सिचुएशन है। मुद्दे की बात है साथ साथ अगर मैं गिन रहा हूँ तो कुछ नहीं बच रहा। मतलब जो अंडे होंगे, वो सात का मल्टीपल होंगे। सॉल्यूशन आपके काम का नहीं है, ये जो तोड़ना है और इस तोड़ने की समझ ये आपके काम की है। अगर ये आपको समझ आएगा तो इस प्रमेयिका को यूज़ कर पाना बहुत आसान होगा आप लोगों के लिए। तो देखिए क्या बोल रहा है, साथ साथ के टुकड़े अगर मैं बनाऊँगा तो कुछ नहीं बचेगा, मतलब आपका जो आंसर आना है वो सात का मल्टीपल ही होगा। तो पहले सात के सारे मल्टीपल लिख देते हैं डेढ़ सौ तक के। क्या हो सकता है, सात, चौदह, सात इक्कीस, सात चौकू अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सात छिंगी बयालीस, फोर्टी नाइन, सात आठ छप्पन, सात नाम तिरसठ, सात ढाई सत्तर। इसके बाद क्या आएगा, सेवेंटी सेवन आ जाएगा, एट्टी फोर आ जाएगा, इसमें सात जोड़ा तो नाइन्टी वन आ जाएगा, इसमें सात जोड़ा तो नाइन्टी एट आ जाएगा, सात जोड़ा तो एक सौ पाँच आ जाएगा, फिर सात जोड़ा तो एक सौ बारह आएगा, एक सौ उन्नीस आएगा, इसमें सात जोड़ूंगा तो आपका एक सौ छब्बीस आएगा, इसमें सात जोड़ा तो एक सौ तैंतीस आएगा, ये एक सौ चालीस आएगा और एक सौ सैंतालीस आएगा। एक सौ पचास से ऊपर आपका नंबर हो नहीं सकते। ये सारे मेरे संभावित हल हैं। इन हल में मेरे को क्या करना है, ये वाले कंडीशन को फुलफिल करना है। अब देखो हम नंबर को उड़ाते हुए चलते हैं। क्या बोल रहा है कि दो दो को गिनूंगा तो एक भैया शेषफल बचना चाहिए, मतलब जो भी सम संख्या है वो तो मेरा आंसर हो ही नहीं सकती। तो सबसे पहले सम संख्याओं को उड़ा दो। सबसे पहला काम करो, सम संख्याओं को उड़ा दो। ये मेरा आंसर नहीं हो सकती, ये मेरा आंसर नहीं हो सकती, ये मेरा आंसर नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, अरे पर मैं उड़ा दूँगा तो आप बाद में कैसे लिखोगे? लिख लेना चलो। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। करेक्ट है, अब ये नंबर्स बच गए, इनमें से मेरा कोई ना कोई आंसर हो सकता है, उस अंडे वाले के अंडे इतने भैया हो सकते हैं। अगली कंडीशन देखो, तीन से भाग दोगे तो दो को बचना चाहिए मतलब तीन का मल्टीपल भी नहीं हो सकता ती, तीन का मल्टीपल है उसको भी उड़ा दो। ये भी नहीं हो सकता, तेरह ये भी नहीं हो सकता, चौदह दस एक सौ पाँच ये भी नहीं हो सकता, दस ग्यारह छः और सात, इतने नंबर हो सकते हैं। अगली कंडीशन पे आते हैं, दो चेक कर लिया, चार चेक करने का मतलब नहीं है, पाँच चेक करते हैं। पाँच का गुणन क्या कहते हैं मल्टीपल भी नहीं हो सकता, ये भी आपका नहीं हो सकता। ठीक है, और कुछ में बचा नहीं है। अब देखो वापस आ जाओ, क्या बोलता है, अगर मैं तीन के टुकड़े करूँगा, तीन से भाग दूँगा तो मेरा एक बचेगा। ठीक है, अगर मैं यहाँ तीन से भाग दूँगा तो क्या होगा, नहीं, ये बोल रहा है कि तीन से भाग दूँगा तो मेरा दो बचना चाहिए। अगर मैं यहाँ तीन से भाग दे रहा हूँ तो एक बच रहा है, ये भी आपका कैंसिल आउट हो गया। सात सात चौदह होते हैं, यहाँ दो बच जाएगा, नौ और एक दस होते हैं, यहाँ एक बचेगा, इसको भी कैंसिल आउट कर दो। नौ चार तेरह, बारह और एक ही बचेगा, इसको भी कैंसिल आउट कर दो। ये दस और एक ग्यारह, यहाँ दो बचेंगे। छः और एक सात, यहाँ पे एक बचेगा, इसको भी उड़ा दो। और एक कितना हुआ, सात चार ग्यारह और बारह, इसमें तो तीन का भाग ही चला जाएगा, उसको भी उड़ा दो। अब ये दो संख्याएँ बची हैं, इनमें से मेरा आंसर हो सकता है। एक कंडीशन देखो, पाँच गिनने पर चार बचना चाहिए। अगर मैंने यहाँ से पाँच पाँच का भाग दिया इसमें तो क्या बच रहा है, शेषफल दो आएगा आपका, पच्चीस बार चल जाएगा, पच्चीस बार क्या पिचहत्तर, पंद्रह बार चला जाएगा और प्लस आपका दो बचेगा, ये भी मेरा नहीं हो सकता। अब अगर मेरा आंसर होगा तो तू ही होगा और तेरे सिवा कोई नहीं होगा। सब जितने भी नंबर्स थे सबको हमने उड़ा दिया, 119 ऐसा है जो अभी तक टिका हुआ है। सारी कंडीशन को सेटिस्फाई कर लेना, ये आपका आंसर आ जाएगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसको सॉल्व करना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, पर इसका बाइफर्केशन करना कि इस क्वेश्चन में ये जो फिगर्स हमने लिखे हैं उसको हमने किस तरह से लिखा है, इसकी समझ आपके लिए ज़रूरी है। तो अगर इसको आप ढंग से सोचोगे, एक दो बार सोचोगे तो एकदम आपको सामने क्लियर हो जाएगा किस तरह से हमने इसको टुकड़े किए, यही आपका डिवीजन लेमा है। एक दो क्वेश्चंस और देखते हैं हम, ये हम कर चुके हैं। ये देखिए, ये भी सेम क्वेश्चन है, आप मतलब जो कराया हुआ है उसी का पोर्शन है, आप एक बार कोशिश कीजिए।
क्या बोल रहा है क्वेश्चन अपने से? ये बोल रहा है कि कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक छः छः क्यू प्लस वन या छः क्यू प्लस थ्री या छः क्यू प्लस पाँच के रूप का हो सकता है, जहाँ क्यू कोई पूर्णांक है। बहुत सिंपल है। एक विषम पूर्णांक मानो आपने ए मान लिया, ठीक है? एक विषम पूर्णांक मानो कि आपने ए मान लिया, ये मानो आपने ए मान लिया और दूसरा नंबर आपने छः मान लिया, तो क्या होगा? आर की वैल्यू क्या होगी? आप बोलोगे सर ज़ीरो से तो बड़ा होगा आर, पर छः से छोटा होगा। तो आर के संभव मान क्या क्या होंगे बताइए? आर के संभव मान होंगे ज़ीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। यही संभव मान आर ले सकता है। इन मान के लिए ए का मान क्या होगा? आपका ए होगा six Q plus zero, A होगा आपका सिक्स क्यू प्लस वन, या ए होगा सिक्स क्यू प्लस टू, या आपका ए होगा सिक्स क्यू प्लस थ्री, या आपका ए होगा सिक्स क्यू प्लस फोर, या आपका ए होगा सिक्स क्यू प्लस फाइव। ये मान हो सकते हैं। कंडीशन क्या है? ए को विषम होना पड़ेगा। तो सम कौन कौन से हैं? एक तो आपका ये सम है, ये आपका सम है, ये आपका सम है, ये आपका सम है। इन तीनों को हटा दो, जो बच गए वो विषम है। समझे आप? इनको हटा दिया हमने क्योंकि ये सम संख्याएँ थी। जो आपके पास बच गए हैं अब वो आपके विषम हो जाएँगे। ये बचा, ये मेरा विषम संख्या है। एक ये बचा, ये मेरा विषम है। एक ये बचा, ये मेरा विषम है। करेक्ट है? तो कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक जो है, या तो उसका इस, उसको इस रूप में होना पड़ेगा, या इस रूप में होना पड़ेगा, या इस रूप में होना पड़ेगा। करेक्ट है? कोई दिक्कत यहाँ तक? एक क्वेश्चन अपन चलो और लेते हैं। ये क्या बोल रहा है? इस क्वेश्चन में वो एक स्टेप अपने से और आगे गया है। ये बोल रहा है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, जो पूर्णांक हमको लेना है धनात्मक, उसका वर्ग करना है किसी पूर्णांक m के लिए three m plus three m, three m या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। जो लास्ट क्वेश्चन हमने किया उसका एक स्टेप ही आगे है। लास्ट क्वेश्चन तक हमने उस पूर्णांक की स्थिति जानने की कोशिश की थी, इसमें पूर्णांक का वर्ग हमको करना है। ठीक है, तो चलो वही तरीका स्टार्ट तो ऐसे ही करते हैं। ये आपका सॉल्यूशन रहा। माना एक धन पूर्णांक ए है, तथा तीन के शक्ल का लाना है तथा दूसरी संख्या तीन के लिए यूक्लिड डिवीज़न विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करने पर। ए का मान क्या आएगा? तीन क्यू प्लस आर, जहाँ पे आर का मान क्या होगा? हमेशा तीन से छोटा होगा। आर के संभव मान क्या निकलेंगे? या तो ज़ीरो निकलेगा या वन निकलेगा या टू निकलेगा। इन संभव मानों के लिए ए का मान क्या होगा? इन संभव मानों के लिए ए का मान होगा ए बराबर तीन क्यू या ए बराबर तीन क्यू प्लस वन या ए बराबर तीन क्यू प्लस टू। ठीक है, ये तीन मान ही हो सकते हैं, तीन क्यू, तीन क्यू प्लस वन या तीन क्यू प्लस टू, ये तीन माने ले सकता है। और हमसे क्या बोला गया है कि उसका वर्ग भी करना है। चलो वर्ग भी कर देते हैं। इसका अगर मैंने वर्ग किया तो क्या आएगा? नौ क्यू स्क्वायर। और किस शक्ल का बनाना है? थ्री एम शक्ल का बनाना है। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? बताइए, क्या ऐसे लिख सकता हूँ? अरे कुछ किया थोड़ी ना है, इस नौ को तीन तीन करके लिख दिया है। और मैंने मान लिया, माना एम, तो ये मेरा ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन एम। करेक्ट है? अगर आर का मान मैं ज़ीरो लेता हूँ तो मेरा ए तीन क्यू की शक्ल का होगा। जब तीन क्यू का मैं स्क्वायर करता हूँ तो नौ क्यू स्क्वायर आएगा। इसको मैंने तीन गुना तीन क्यू स्क्वायर बना लिया। क्यू मेरा पूर्णांक है तो क्यू स्क्वायर भी मेरा पूर्णांक होगा। एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक तीन से गुणा करूँगा तो वो भी पूर्णांक निकलेगा। तो मैंने इसको मान लिया एम एक पूर्णांक है। तो मेरा आंसर ये आ गया कि जो मेरा ए स्क्वायर है वो तीन एम की शक्ल का मेरा आ गया। इस वाले कंडीशन पे देखते हैं, इसका मैं स्क्वायर करता हूँ। इसका अगर मैंने स्क्वायर किया तो तीन क्यू प्लस वन का स्क्वायर हो गया। ठीक है, तो ए स्क्वायर का मान जो आएगा वो आएगा nine Q square plus six Q plus one. कुछ नहीं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोला, A square plus two A B plus B square. ठीक है, अब देखिए करना क्या है मेरे को, मेरे को या तो इस शक्ल का लाना है, इस शक्ल का लाना है, पर यहाँ दिक्कत क्या है, वन आ रहा है, तो इस शक्ल का तो आ नहीं सकता, इसका ट्राई करते हैं। आगे मेरे को तीन को कॉमन लेना है, तो मैंने तीन को बाहर निकाल लिया, यहाँ तीन क्यू स्क्वायर मिला, यहाँ मिला मेरे को दो क्यू, और यहाँ क्या आ गया वन। क्या मैं इसको कोई पूर्णांक मान सकता हूँ? देखिए क्यू एक पूर्णांक है तो ये नंबर भी एक पूर्णांक होगा, ये भी एक पूर्णांक होगा, दोनों को जोड़ेंगे तो भी एक पूर्णांक आएगा। इसको अपन ने मान लिया कि इसका मान आपका m है, तो ए स्क्वायर क्या निकलेगा? Three M plus one.
ये भी आ गया आपका इसी शक्ल का, ठीक है। अगर इसके लिए करेंगे तो ऐसे हो जाएगा, इसके लिए करेंगे तो यूँ हो जाएगा। तीसरा नंबर भी लेते हैं, इसका भी मैं स्क्वायर करता हूँ, ए स्क्वायर, अगर मैं इसका स्क्वायर करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, नाइन क्यू स्क्वायर बारह क्यू प्लस फोर। क्या बनाना है मेरे को, थ्री एम प्लस वन या थ्री एम की शक्ल का चाहिए। एक चार पहले से आ रहा है, ये तो मैं बना नहीं सकता, इसको बनाने की कोशिश करते हैं। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ? कोई तकलीफ ऐसा लिखने में? ऐसा लिख सकता हूँ? कुछ नहीं किया, बस चार को तीन और एक में करके लिख दिया। क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ? अरे यार, क्या था यहाँ पे, ये लिखा मैंने तीन प्लस वन करके, तीन को बाहर निकाला, तीन क्यू स्क्वायर प्लस चार क्यू प्लस एक प्लस एक। समझ में आ गया? इसमें से तीन को बाहर निकाल लिया। तीन को बाहर क्यों निकाला? क्योंकि मेरा आंसर तीन की शक्ल का है, तो तीन बाहर चाहिए मेरे को। क्या मैं ये बोल सकता हूँ ये जो मेरी पूरी टर्म में एक पूर्णांक होगी, देखो क्यू एक पूर्णांक है तो ये थ्री क्यू स्क्वायर एक पूर्णांक मिलेगा, ये भी एक पूर्णांक है, ये भी एक पूर्णांक है, सबको जोड़ोगे एक पूर्णांक आ जाएगा। तो मैं इसको ये मान सकता हूँ, करेक्ट है। ये या तो इस शक्ल का होगा या आपका इस शक्ल का होगा। ये लीजिए, अगर किसी भी पूर्णांक का हम स्क्वायर करेंगे, किसी भी पूर्णांक का मैं वर्ग निकालता हूँ तो वो वर्ग आपका थ्री एम या थ्री एम प्लस वन की शक्ल का होता है। कितना बढ़िया रिजल्ट है। अगर आपको किसी भी संख्या को देखना वर्ग है या नहीं है, और अगर वो थ्री एम या थ्री एम प्लस वन की शक्ल से बाहर चली जाए तो हम आसानी से बोल सकते हैं सर स्क्वायर नहीं है। चेक करके देख लो एक दो नंबर्स के लिए। ये देखिए स्क्वायर क्या है आपका, दो का स्क्वायर है आपका चार, चार को मैं लिख सकता हूँ तीन प्लस वन, तीन का स्क्वायर है नौ, इसको क्या लिख सकता हूँ तीन गुणा तीन, चार का स्क्वायर है सोलह, इसको लिख सकता हूँ तीन गुणा पाँच प्लस वन, पाँच का स्क्वायर है पच्चीस, इसको मैं लिख सकता हूँ आठ या चौबीस प्लस एक, देख लीजिए। कोई भी नंबर ले लो, उसका आप वर्ग कर लो, उसको थ्री एम या थ्री एम प्लस वन की शक्ल का आना पड़ेगा। इतना कॉम्प्लिकेटेड चीज़ इतनी आसानी से हम कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक आसान से स्टेटमेंट यूक्लिड डिवीजन लेमा जो है, जो ऐसा लगता है कि बहुत ही ऑब्वियस स्टेटमेंट है, इसको बोलने में कोई बड़ी बात नहीं है, तो बहुत आसानी सी बात थी जो आपने बोली है, पर उससे हम इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें कितनी आसानी से प्रूव कर पा रहे हैं। करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन nine M, nine M plus one, nine M plus eight के रूप का होता है। ये क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन से एक स्टेप आगे है। सबसे पहले हमने संख्याओं का दिखाया था, फिर संख्या के वर्ग का दिखाया है, अब संख्या के घन का दिखाना है हमको। तो नौ अगर मैं लूँगा तो कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आएगी। एक बार तीन से देखते हैं, तीन से लेके काम बनता है नहीं बनता। ये आपका सॉल्यूशन, एक संख्या माना एक है, दूसरी तीन है। इस पर यूक्लिड डिवीजन लेमा अगर मैं लगाता हूँ तो ए बराबर तीन क्यू प्लस आर होगा, जहाँ पे आर का मान हमेशा जीरो से बड़ा होगा और तीन से जीरो से जीरो के बराबर या जीरो से बड़ा होगा और तीन से छोटा होगा। आर के संभव मान क्या निकल सकते हैं? जीरो, एक, दो। इन संभव मान के लिए संख्या क्या बनेगी, क्या बन सकती है बताइए? ए बराबर तीन क्यू बन सकती है, ठीक है। इसका स्क्वायर भी हाथों हाथ कर लेते हैं, इससे पता लग जाएगा तीन पे काम कर रहा है नहीं कर रहा। स्क्वायर नहीं, घन। अगर मैं इसका घन करता हूँ तो क्या बनेगा? तीन का घन सत्ताईस और क्यू क्यूब, क्यू का भी घन। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ? क्या मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ? कोई तकलीफ यहाँ तक? तीन को मैंने सिर्फ बाहर निकाला है, क्यों निकाला है? क्योंकि तीन को नहीं नौ चाहिए यहाँ पे मेरे को, तो नौ को बाहर निकालना पड़ेगा। एक क्यूब को मैं लिख सकता हूँ, अगर मैंने नौ को बाहर निकाला तो तीन क्यू क्यूब। क्यों निकाला नौ को बाहर? क्योंकि मेरा आंसर नौ की शक्ल का है, मुझे उस तरह से आंसर चाहिए। ये एक मेरा पूर्णांक हो जाएगा, तो ए क्यूब का मान हो जाएगा आपका नाइन एम। अगर मैं अगली संख्या लेता हूँ आपका, आर को अगर मैं वन मानता हूँ तो ए क्या निकलेगा? ए बराबर होगा थ्री क्यू प्लस वन, और इसका मैं क्यूब करता हूँ थ्री क्यू प्लस वन का होल क्यूब। देखो क्या आया, सबसे पहले तीन क्यू का होल क्यूब किया, प्लस तीन, तीन क्यू का स्क्वायर किया, प्लस तीन, तीन क्यू हुआ, प्लस एक का क्यूब, प्लस एक का क्यूब। ठीक है, ये किससे आया? आपका ए प्लस बी का जो होल क्यूब का फॉर्मूला है ना, यहाँ लिख देता हूँ। ए प्लस बी का अगर मैं घन निकालता हूँ तो वो आता है ए का घन तीन ए स्क्वायर बी प्लस तीन A B square plus B cube. याद करने का सबसे आसान तरीका है इसमें, ए की घात इसमें कम होती जाएंगी, बी की घात बढ़ती जाएंगी, बीच वाले दोनों टर्म्स में तीन तीन आएगा। इसको मैंने यहाँ लगाया है, बी का मान एक है तो आसानी से निकल गया है। अब देखिए ये क्या हो गया, सत्ताईस क्यू क्यूब, ये हो गया मेरा तीन दूना नौ और सत्ताईस क्यू स्क्वायर, ये क्या हो गया मेरा नौ क्यू प्लस वन, हो गया काम। क्या बोल सकता हूँ मैं, इसमें से क्या कॉमन लेना है मेरे को, नौ बाहर चाहिए। यहाँ से मैंने नौ निकाला तो क्या बचा, तीन क्यू क्यूब प्लस यहाँ से नौ निकाला तीन क्यू स्क्वायर प्लस यहाँ से नौ निकाला क्यू, और एक को छोड़ दो बाहर, क्योंकि एक तो हमारे इसमें है ही सही, एक से हमारा काम हो जाएगा, एक से दिक्कत नहीं है। इसको क्या मैं यूँ लिख सकता हूँ, nine M plus one, correct है। ये सारा का सारा एक पूर्णांक बनेगा, नाइन एम प्लस वन की शक्ल के आ गया, नाइन एम प्लस वन हमारे क्वेश्चन में है, हमारा काम बन रहा है। अब थर्ड वाले पे आते हैं। थर्ड वाले पे अपन देखते हैं कि ए को अपन ने आर की वैल्यू दो रखी है, ए बराबर थ्राइस क्यू, ए बराबर तीन क्यू प्लस दो। इसका मैं जब घन करूंगा तो सबसे पहले तीन क्यू का घन होगा, ये फॉर्मूला, प्लस तीन आएगा, तीन की का तो तीन क्यू का तो स्क्वायर करना है और दो का की पावर एक आ जानी है। ए की पावर घटती जाएगी, बी की पावर बढ़ती जाएगी, प्लस तीन, तीन क्यू प्लस दो का स्क्वायर प्लस दो का क्यूब। चलो सॉल्व करो, ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस नौ सत्ताईस क्यू स्क्वायर, सत्ताईस नहीं दो से गुणा और होगा सत्ताईस, ऐसे ही लिख लो।
सत्ताईस गुना दो क्यू स्क्वायर प्लस नौ गुणा चार क्यू प्लस आठ। अब देखो, कंपेयर करो, आठ के रूप का मेरा आंसर हो सकता है, आठ से मुझे कोई तकलीफ नहीं, आठ को मैं छोड़ सकता हूँ। क्या बाकी सारी संख्या में से, क्या बाकी सारी टर्म में से नौ आपका कॉमन आ रहा है? अगर आ रहा है तो बाहर निकाल लो। तीन दूना छः, क्यू स्क्वायर बच गया, यहाँ पे चार क्यू बच गया और यहाँ पे मेरा आठ आ गया। अगर मेरा नौ बाहर आ रहा है, क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि ये सारा का सारा एक पूर्णांक होगा? बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि अंदर क्यू एक पूर्णांक है, उसका स्क्वायर करो, क्यूब करो, किसी से दूसरे पूर्णांक से गुना करो, आपको पूर्णांक ही मिलना है। तो इससे क्या हुआ आपका, इससे हमें हमारे सामने निकल के आया कि किसी भी किसी भी धनात्मक पूर्णांक का अगर हम क्यूब करेंगे तो वो आपका हम्म, कोई नहीं, वो आपका इस शक्ल का ही होगा। ठीक है, किसी भी धनात्मक संख्या का अगर हम क्यूब करेंगे तो या तो वो नौ एम की शक्ल का होगा, या नौ एम प्लस वन की शक्ल का होगा, या नौ एम प्लस आठ की शक्ल का होगा। आप ट्राई करके कर सकते हैं, आपका आंसर करेक्ट आएगा। ठीक है, तो आज की क्लास में हमने वास्तविक संख्याओं को देखा कि परिमेय परिमेय के रूप से हम वास्तविक संख्याएँ बनाते हैं, और एक वास्तविक संख्याओं की एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपका जो लेमा है यूक्लिड विभाजन लेमा, जिसको हम बोलते हैं कि दो संख्याओं के लिए दो दूसरी संख्याएँ अद्वितीय रूप से इस प्रकार मिलती हैं कि उसका शेषफल हमेशा भाजक से कम होता है, उसको देखा और उसकी सहायता से बहुत सारे रिजल्ट्स को हमने आसानी से प्रूव किया। जैसे आपका क्यूब हमेशा इस शक्ल का होगा, स्क्वायर हमेशा थ्री एम या थ्री एम प्लस वन शक्ल का होगा, विषम संख्याएँ आपकी फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस थ्री की शक्ल की होंगी। तो आज की क्लास को हम यहीं विराम देते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसका एच सी एफ वगैरह निकालना सीखेंगे और अगर फर्दर टाइम मिला तो हम इसको फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक करेंगे। धन्यवाद विद्यार्थियों, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं।